नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल Traders Diary में। दोस्तों, काफ़ी लंबे समय बाद Kalyan jewellers में एक बिगेस्ट स्पाइक देखने को मिला है और मैं आपको तो आपको बता दूं कि जब से ये लिस्ट हुआ है तब से लेकर आज तक जो है वो तेज़ी में सबसे बड़ा स्पाइक है, यानी सात पर साढ़े सात आठ परसेंट की तेज़ी अब तक नहीं दिखाई है इसने। तो दोस्तों, इसकी एक बड़ी वजह है और आप जानते हैं कि ये इस तरह इस कदर जो टूटा है ये स्टॉक, सारे इन्वेस्टर जो है वो हिल गए हैं Kalyan jewellers के। तो यहाँ पर 27 मई को Q4 के रिजल्ट भी आने वाले हैं, जिसकी वजह से पहले ही तेज़ी होने लगी है इस स्टॉक के अंदर। तो ध्यान रखिएगा आप, अब कल का दिन बीच में है, यानी थर्सडे का जो वेडनेसडे का जो डे है वो बीच में है बस, और थर्सडे के दिन हमारे सामने Q4 के रिजल्ट और annual report 2021 हमारे सामने रखी होगी Kalyan jewellers की। उसके बाद जो है वो मार्केट रिएक्ट करने वाला है इस स्टॉक के ऊपर और काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा ये रिजल्ट्स, क्योंकि यहाँ पर हमने देखी अगर यहाँ पर रिजल्ट्स अच्छे आते हैं, जो कि एक प्रूफ भी है हमारे पास, जो कि रिजल्ट अच्छे आ सकते हैं, तो अगर रिजल्ट अच्छे आ जाते हैं तो आपको यहाँ पर जो जहाँ पर ये स्टॉक जो है लिस्ट हुआ था, यानी जो आईपीओ की प्राइस थी 86 से 87 के आसपास, वहाँ पर आपको Kalyan jewellers का जो स्टॉक है वहाँ पर सीधे आपको जाता हुआ दिखेगा। और शायद ये कहना गलत नहीं हो कि एक दिन की स्पाइक काफ़ी ज़्यादा तेज़ी होने वाली है, जो कि 20% के इसमें सर्किट लिमिट है, और लगता है कि उस दिन अगर रिजल्ट अच्छे आते हैं तो उस दिन 20% कोई मामूली बात नहीं है। तो देखते हैं यार, हम देखते हैं कि उस दिन फायरवर्क्स हमको देखने को मिलते हैं या फिर गिरावट हमको देखने को मिलती है, क्या है। लेकिन चलिए आगे की बात जो है वो हम समझते हैं। तो आपके सामने चार्ट है और ये अब तक का चार्ट है जब से ये कंपनी लिस्ट हुई है। आ, मेरे ख्याल से जी हाँ, सॉरी, मेरे पास अप्रैल से लेकर अब तक का चार्ट है और ये आपके सामने लाइन दिख रही होंगी और आपको समझ में आ रहा होगा उन लाइनों से कि किस तरीके से जो है ये गिरा है। पहले ऊपर से तो गिरा ही था, फिर एक रेंज में ये चला काफ़ी दिनों तक, एक अप एंड डाउन की एक रेंज रही है इसके अंदर, और फिर एक स्लाइड एकदम जो डंप किया है, काफ़ी नीचे आ गया था ये स्टॉक। फिर यहाँ जो 55, 56 के जो लेवल्स हैं, 50 आ, मेरे ख्याल से सॉरी 57 के जो लेवल्स हैं, 57 की जो लेवल्स हैं, यहाँ से एक यहाँ पर ये समझिए कि यहाँ पर बॉटम बनता हुआ दिखाई दिया है अभी के लिए, यानी अब जो रिजल्ट आएंगे उसके बाद ही ये डिसाइड हुआ कि ये प्योर बॉटम है या नहीं है, यानी ये पक्का बॉटम है, यानी 56 से 57 का जो लेवल है, ये जो बॉटम बन चुका है यही बॉटम है। ये हमको रिजल्ट्स के बाद समझ में आया, क्योंकि अगर रिजल्ट ख़राब आते हैं तो ये गिरेगा। और ये जो 60 का 60 का सबसे पहले तो 60 रुपये का एक इम्पोर्टेंट लेवल है, उसके बाद 56 57 का जो इम्पोर्टेंट लेवल है उसको तोड़ने की कोशिश करेगा। तो अब देखना बनता है कि यहाँ से तो ये सपोर्ट यहाँ पर 56 का अभी के लिए बन चुका है, और दूसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट लेवल है वो 60 रुपये का लेवल है, और वहीं से इसने तेज़ी देने शुरू करी है। आपको चार्ट पर ध्यान से दिख रहा होगा 60 रुपये का जो आ, हमारे सामने लास्ट में जो है, यानी राइट हैंड साइड में जो एक एक ऊपर आपको एक रेंज दिख रही है, तो यहाँ पर अब देखने को बनता है कल का दिन बीच में, यानी छब्बीस मई का जो दिन है वो बीच में है, और हमको यहाँ पर चार्ट काफ़ी बेहतरीन यहाँ पर दिख रहा है। तो आपके सामने 67.85 पर क्लोजिंग दी है, एक करोड़ इक्कीस लाख उन्नीस हज़ार चार सौ निन्यानवे शेयर्स में काम हो चुका है। और ये अब तक का अब तक का नहीं बोलेंगे, लेकिन अभी जो बीच में जो वॉल्यूम्स हैं उनमें तो सबसे ज़्यादा वॉल्यूम्स आज के दिन हुए हैं, यानी एक लिस्टिंग के दिन हुए थे वॉल्यूम्स इसमें, और उसके बाद जो है आज वॉल्यूम हुए हैं, यानी इतने दोनों बाद जो है वो हमको देखने को मिल रहे हैं यहाँ पर वॉल्यूम्स। अब हमारे सामने ये सब जान लेना काफ़ी ज़रूरी है रिजल्ट से पहले। तो मार्केट कैप जो है वो अब हो चुका है आज के डेट में 6490 करोड़, सीधे सीधे राउंड फिगर ले लेते हैं, 6490 करोड़ का market cap. Earning per share 1.38 है, पी रेशियो 45.61 है, इंडस्ट्री पी 73.14 है, और बुक वैल्यू पर शेयर पैंतीस रुपये सिक्सटी सेवन पैसे है। तो दोस्तों यहाँ पर हमको, मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो पी रेशियो आपको 45.61 दिख रहा है, जब ये कंपनी लिस्ट हुई थी तो इसका जो पी रेशियो है वो लगभग लगभग एट्टी, सॉरी 80 के आसपास हुआ था, 80 या 70 के आसपास जो है वो पी रेशियो था। लेकिन इसमें इंडस्ट्री पी जो है वो गलत दे रखता दे रखा है, यहाँ पर 73.40 नहीं है, यहाँ पर जो इंडस्ट्री पी है वो 40 के आसपास है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पर 45 और 40 में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। स्टॉक का पी रेशियो अब सिर्फ पाँच point five point sixty one जो है पॉइंट जो है वो ऊपर है। पहले ये 40 पॉइंट ऊपर था, अब सिर्फ 5 है। तो आप देख रहे हैं किस कदर जो गिरावट हुई है, और पी रेशियो आपको यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा फेवरेबल मिल रहा है। तो यहाँ पर सारी चीज़ें देखी जाती हैं दोस्तों। यहाँ पर पी रेशियो है वो आपको चीख चीख कर कह रहा है कि यहाँ पर जो Kalyan jewellers है यहाँ पर तेज़ी बनेगी। और मैं आपको 56 के मैंने आपको बताए थे लेवल्स जो मैंने आपको बताए थे कि यहाँ पर जो है वो सपोर्ट जो है वो यहाँ पर लेगा और यहाँ पर जहाँ तक बॉटम बनेगा। तो और वैसा ही हुआ, 56 57 के लेवल्स के पास जो है वो यहाँ पर बॉटम बना। फ़िलहाल के लिए अगर हम कहें, फ़िलहाल कहना ज़रूरी है।
तो यहाँ पर 57 का जो लेवल है वो यहाँ पर बॉटम बना और उसके बाद जो है वो आप तेज़ी तो देख ही रहे हैं। और जैसा ही मैंने आपसे कहा था कि साठ रुपये का लेवल टूटेगा तो यहाँ पर ये लेवल्स दिखाई देंगे, तो लगातार वही हुआ जो बोला गया। और यहाँ पर जो है अब जो जो बात है जो हम जानते हैं कि खरीदने की राय हमेशा रही है इस स्टॉक में, और यहाँ पर जो है सारी की सारी चीज़ें जो है फेवरेबल है। बुक वैल्यू 35.67 है और यहाँ पर कोई भी बुरी बात नहीं है कि यहाँ पर ये स्टॉक अभी 67 के लेवल्स पर काम कर रहा है, यानी दुगने अपनी बुक वैल्यू से जो है वो दुगना ऊपर काम कर रहा है। इसमें कोई भी बुरी बात नहीं है। आप कोई भी स्टॉक उठा के देख लीजिए, बुक वैल्यू से ऊपर ही काम कर रहा होगा। अगर किसी कंपनी के फंडामेंटल बहुत ही अच्छे हैं और वो बुक वैल्यू के आसपास काम कर रहा है तो इसका मतलब है कि आपको वो स्टॉक कहीं ना कहीं खरीद लेना ही चाहिए। वो एक अच्छे रिटर्न दे सकता है, क्योंकि fundamental good company book value के पास कोई कोई कंपनी मिलती है। जैसे आपने देखा डाटामेटिक ग्लोबल्स, वो अपने बुक वैल्यू से नीचे काम कर रही थी और फंडामेंटली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी, और आप देख रहे हैं कि आज कहाँ पर है। और उसमें जो मैं हमेशा कह रहा था सौ रुपये से मैं बता रहा था उस स्टॉक को खरीदने के लिए, और आज 148, 149 लेवल्स पर खड़ा है। और यहाँ पर 165 का जो लेवल है टाटा मैटिक का, उसे पार करते ही वो रॉकेट होने वाला है। तो यहाँ पर सेम वही मैं बता रहा हूँ कि Kalyan jewellers में भी जो है वो रॉकेटरी एक स्टॉक है, और यहाँ से दुगना अगर यहाँ से हो जाए, 67 से अगर यहाँ से दुगना हो जाए तो कोई हैरानी की बात नहीं है, कोई भी हैरानी की बात नहीं है। यहाँ से जो है डबल होने के पूरे पूरे चांसेस हैं, क्योंकि मैं आपको बताने जा रहा हूँ इसके बारे में। अभी तक कोई भी स्प्लिट नहीं हुआ, 103 करोड़ शेयर्स है मार्केट के अंदर, ध्यान रखिएगा। फेस वैल्यू 10 है, इसमें कोई भी स्प्लिट नहीं हुआ है, आपके स्प्लिट होने के चांसेस भी हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं आपको पहले बता दूं, उसके रिजल्ट्स दिखाने से पहले मैं आपको बता दूं कि Kalyan jewellers ने अप्रैल में थर्सडे के दिन, मुझे नहीं पता कौन से हफ्ते की बात है, आ, मैंने इतना इसमें नोट नहीं किया है तो मेरे सामने अभी नहीं आ रहा और मैंने इतना ध्यान नहीं दिया। तो यहाँ ठीक है, Kalyan jewellers ने यहाँ पर बोला है कि fourth quarter of by twenty one जो कि रिजल्ट्स हमारे आने वाले हैं इस वक्त, आप ध्यान रखिएगा रिजल्ट्स हमारे 27 मई को आने वाले हैं। तो फोर्थ क्वार्टर में जो है वो 60 परसेंट ईयर ऑन ईयर जो है और रेवेन्यू ग्रोथ देखने को यहाँ पर मिली है इंडिया के ऑपरेशंस में। यानी इंडिया की अगर सिर्फ बात करें, क्योंकि आप जानते हैं Kalyan jewellers एक ऐसा कंपनी है जो दुबई में प्रीमियम डीलक्स अगर हम बोले प्रीमियम जो प्रीमियम जो ब्रांड है उनमें से एक है। तो Kalyan ज्वेलर दुबई में अगर हम देखेंगे, दुबई में हम जैसे ऐड देखते हैं किसी भी कंपनी के लिए ऐड करवाना, इतना महँगा ऐड करवाना बहुत ही मुश्किल की बात है। लेकिन Kalyan jewellers आप जानते हैं कि ब्रांड वैल्यू आप कितनी बड़ी है और कैसे कैसे ब्रांड एम्बेसडर्स हैं। शाहरुख खान और अमिताभ बच्चन इस कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर्स हैं जो कि सौ सौ, दो दो सौ करोड़ रुपए लेते हैं। तो यहाँ पर आप जानते हैं कि शो से लेकर बहुत सारी चीज़ें Kalyan jewellers की तरफ से ऑर्गेनाइज करी गई हैं दुबई के अंदर अपने ब्रांड को फैलाने के लिए। काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ब्रांड है। यहाँ से मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ से तीन गुना भी अगर हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। ये स्टॉक 180, 170, 180 जो लेवल्स हैं वो इसमें दिखा सकते हैं। सबसे पहले तो जो है वो 120 के लेवल आपको दिखेंगे, उसके बाद जो है वो आपको दिखने वाले हैं बहुत ही ऊपर के लेवल्स। तो यहाँ पर जो अगर हम बात करें तो 60 परसेंट का जो ग्रोथ है वो सिर्फ इंडिया में दिखी है और अभी तो फॉरेन की जो ग्रोथ है वो हमको अभी देखने को नहीं मिली है। तो यहाँ पर हमको समझ में आएगा, हम देखेंगे कि कैसा है आने वाला रिजल्ट, क्योंकि मैनेजमेंट ने जो है वो संकेत तो पहले ही दे दिए कि 60 परसेंट का जो है ईयर ऑन ईयर जो है ग्रोथ देख, देखने को मिलेगी, यानी मिली है, रिजल्टिंग है उनकी 60 परसेंट जो है वो जो है वो ग्रोथ देखने को मिली है। तो देखते हैं। और आपके सामने ये फाइनेंशियल रिजल्ट्स हैं और बहुत ही कम आपको दिखाए हैं किसी ने, और ये हर जगह अवेलेबल नहीं है, सिर्फ Kalyan jewellers की वेबसाइट पर ही अवेलेबल है। तो आप किसी भी ऐप में देखेंगे तो आपको नहीं मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपके सामने फाइनेंशियल रिजल्ट्स हैं और ये सारे फिगर जो हैं वो रुपीज़ इन मिलियंस में है। तो ध्यान रखिएगा, एक तरफ जो है वो स्टैंड अलोन यानी भारत की रिपोर्ट है, यानी इंडिया में जितना बिजनेस है सिर्फ उसकी रिपोर्ट है, और एक तरफ आपके सामने लिखा हुआ है राइट हैंड की तरफ कंसोलिडेटेड, यानी पूरे जगह यानी इंडिया के बाहर का जो बिजनेस है उसे भी और इंडिया के बिजनेस को जोड़कर जो सारे के सारे नंबर्स हैं वो एक तरफ रखे गए हैं। तो स्टैंड अलोन सिर्फ इंडिया का है और कंसोलिडेट बाकी सारी जगह और इंडिया को मिलाकर है, तो सारी चीज़ें अलग अलग हैं। तो यहाँ पर मैं कैसे बता दूँ, यहाँ पर आपको यहाँ पर कन्वर्ट कैसे करना है, तो सात seventy eight thousand four hundred fifty eight crore नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर हम मानेंगे सात हज़ार आठ सौ पैंतालीस करोड़ रुपए यहाँ पर फिगर है। तो ये आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर चलिए कन्वर्ट, यहाँ पर जो है वो हम देखते हैं, कंपैरिजन करके देखते हैं। तो स्टैंड अलोन में मार्च दो हज़ार एक, मार्च दो हज़ार उन्नीस मार्च इकतीस की जो रिपोर्ट है उसके मुताबिक रेवेन्यू सात हज़ार चार सौ अड़तालीस करोड़ रुपए था, जो कि बढ़कर मार्च 2020 में जो है रेवेन्यू पहुंच गया है सात हज़ार आठ सौ पैंतालीस करोड़ रुपए। तो यहाँ पर जो है 400 करोड़ की सीधी सीधी जंप दिख रही है और अदर इनकम जो है वो भी यहाँ पर स्टैंड अलोन में बढ़ी है। तो अदर इनकम पाँच सौ चौरासी, यानी अगर हम बात करें यहाँ पर यहाँ पर अट्ठावन करोड़ है। तो यहाँ पर अदर अदर इनकम जो है वो बढ़कर ninety ninety eight sorry fifty eight crore थी 2019 में, जो कि बढ़कर 2020 में 98 करोड़ पहुँच गई है। तो यहाँ पर अब टोटल क्या है, टोटल यहाँ पर बैठ गया है। स्टैंड अलोन की तरफ बात कर रहे हैं तो मार्च 2021, सॉरी मार्च 2021 नहीं, मार्च 2019 के हिसाब से सात हज़ार पाँच सौ छः करोड़ रुपए की जो रेवेन्यू है वो बढ़ गया है और मार्च 2020 में जो है रेवेन्यू पहुँच गया है टोटल सात हज़ार नौ सौ चवालीस करोड़ रुपए। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं किस तरीके से एक जंप हमको देखने को मिल रहा है यहाँ पर रेवेन्यू को, और यहाँ पर बात की गई है कि 60% यहाँ पर ग्रोथ। तो आप अनुमान लगा सकते हैं, मैं कुछ भी नहीं लगाऊँगा, आप खुद देखिए कि 60% किस हिसाब से जो है वो ग्रोथ हमको देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर रिजल्ट लगता है कि काफ़ी ज़्यादा शानदार आने वाले हैं। एक्सपेंडिचर छोड़ दीजिए, खर्चे वर्चे जो है, हम देखते हैं प्रॉफिट, यानी प्रॉफिट के हिसाब से अगर हम देखें तो 2019 से मार्च में सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर 44 करोड़ का प्रॉफिट था, यानी चवालीस पॉइंट नाइन्टी थ्री करोड़ रुपीस का यहाँ पर प्रॉफिट था, जो कि बढ़कर एक सौ छप्पन पॉइंट पैंतीस करोड़ रुपए पहुँच गया है। तो 44 करोड़ से 2020 में बढ़कर एक सौ छप्पन करोड़ पहुँच गया। तो यहाँ पर जो ग्रोथ है वो इतनी बढ़िया दिख रही है कि आपको दिख रहा होगा कि स्टैंड अलोन का जो अर्निंग पर शेयर है जो कि 0.54 था 2019 में, अर्निंग पर शेयर बढ़कर 1.86 पहुँच गया 2020 में। तो आप देख ही रहे होंगे। और यहाँ पर मुझे लगता है कि अर्निंग पर शेयर जो है वो यहाँ से टू पॉइंट फिफ्टी या टू पॉइंट सिक्सटी के आसपास होने चाहिए, ठीक है ना। तो दोस्तों यहाँ पर एक ही दिन रह गया है और हमें यहाँ पर वेट करना है और काफ़ी ज़्यादा जो है वो यहाँ पर दिखेगा कि यहाँ पर जो रिजल्ट्स आएँगे तो यहाँ पर बहुत ही तगड़ा रिएक्शन हमको देखने को मिलेगा। अब अगर हम कंसोलिडेट की बात करें, कंसोलिडेटेड जो रिजल्ट्स हैं तो यहाँ पर 9,770 करोड़ रुपए के रेवेन्यू थे 2019 में, जो कि रेवेन्यू 2020 में बढ़कर 10,100 करोड़ रुपए यहाँ पर पहुँच गया है रेवेन्यू। अदर इनकम भी दुगनी हो गई है 2019 में, कंसोलिडेट में 432 करोड़ थी, जो कि अब 2020 में 800 करोड़ है और इस बार भी बढ़ने वाली है। तो अगर हम टोटल देखें तो 9,814 करोड़ रुपए जो है वो रेवेन्यू था टोटल 2019 में, जो कि बढ़कर 10,181 करोड़ रुपए यहाँ पर पहुँच गया है। तो यहाँ पर अनडाउटेडली आप बोल सकते हैं कि यहाँ पर जो जंप है वो यहाँ पर रिजल्ट में बहुत ही बेहतरीन है, बहुत ही शानदार रिजल्ट्स हैं। और दोस्तों मैं आपसे कहता हूँ कि इस स्टॉक को जो है वो अच्छे रिटर्न्स के लिए खरीद लेना चाहिए। देखिए टाइटन जो है वो अलग चीज़ है, लेकिन Kalyan jewellers जो है वो अलग चीज़ है। टाइटन में घड़ी का बिजनेस और है, टाइटन में एक्सपेंसिव चीज़ यानी परफ्यूम से लेके और भी चीज़ें बनाने लगे हैं।
इसकी वजह से टाइटन का जो ब्रांड है वो काफ़ी ऊंचा है। लेकिन Kalyan jewellers, अगर हम टाइटन ज्वेल, टाइटन की ज्वेलरी से कंपेयर करें Kalyan jewellers को, तो एक, एक यहाँ पर, यहाँ पर कंपटीशन होता है। लेकिन अगर Kalyan jewellers को अगर परफ्यूम के बिजनेस से करेंगे तो यहाँ पर ठीक नहीं रहेगा। तो टाइटन की ज्वेलरी Kalyan jewellers की ज्वेलरी को कंपेयर करिए। और यहाँ पर पीसी ज्वेलर को बीच में ढकेलने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। यहाँ पर पीसी ज्वेलर का कोई भी लेना देना नहीं है, उनका जो है वो रेवेन्यू इतना है नहीं। सोचिए उनका प्रॉफिट भी इतना नहीं है जितना इनका, जो सॉरी उनका रेवेन्यू इतना नहीं है जितना इनका प्रॉफिट है। तो यहाँ पर जो अर्निंग पर, यहाँ पर जो प्रॉफिट की बात करें कंसोलिडेट में, वो कभी 17 करोड़ रुपए था, 17 करोड़ रुपए था, जो कि बढ़कर 142 करोड़ रुपए पहुँच गया है 2020 में। तो यहाँ पर जो, यहाँ पर अगर हम बात करें जो फिगर है वो काफ़ी ज़्यादा शानदार है। और यहाँ पर अर्निंग पर शेयर है वो भी बहुत बड़ा है, तो 0.23 था 2019 में, जो कि बढ़कर 1.70 पहुँच गया है। अब इस स्टॉक में पैनिक क्यों हुआ था? क्योंकि आप देख लीजिए 2020 आठ, यानी आ, मैं बात करूं कि 2021 2021 मार्च की रिपोर्ट देखिए, पैटर्न है, ये शेयर होल्डिंग पैटर्न है, और प्रमोटर 60.53 इस कंपनी में होल्ड करते हैं, परसेंट इस कंपनी में शेयर होल्ड करते हैं, जो कि कभी 76% होल्ड करते थे। तो आईपीओ के आने के बाद जो है वो तुरंत प्रमोटर की सेलिंग स्टार्ट हो गई इस स्टॉक में, और ये स्टॉक जो है वो धड़ाम से गिर गया था। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पर जो गिरावट आई वो रिटेल की तरफ से तो आई थी, और यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा जो पैनिक बना था वो प्रमोटर की सेलिंग की वजह से बना था, जो कि हमने तुरंत ही ऑब्जर्व किया था जब मार्च 2021 की शेयर होल्डिंग पैटर्न की रिपोर्ट आई थी। और यहाँ पर लेकिन यहाँ पर एक चौंकाने वाला जो दिखा था वो एफआईआई ने यहाँ पर हिस्सा बढ़ाया, 4.80% पहुँच गया, जो कि 0% होल्ड करते थे। DII 1.67% इस कंपनी में होल्ड करते हैं, जो कि पहले 0% होल्ड करते थे। नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो है 24% यानी रिटेल इन्वेस्टर जो है वो 24% होल्ड करते थे, जो कि इस वक्त 33% होल्ड करते हैं। तो ये थी बात कि प्रमोटर की तरफ से जो सेलिंग थी वो अब हो चुकी ख़त्म और 56 का बॉटम बन चुका है जहाँ तक है। अब यहाँ पर मैं आपको लेवल बताता हूँ, तो 64.20 के ऊपर जब तक रहेगा तब तक इसमें बाइंग की अपॉर्चुनिटी रहने वाली है। लेकिन 64.20 के नीचे अगर इसने स्लिप किया और 64.20 के नीचे अगर स्टार्ट करता है ये चलना, तो आप समझ लीजिए कि यहाँ पर जो बाइंग है वो सेलिंग, सेलिंग में कन्वर्ट हो जाएगी और यहाँ पर सेलिंग प्रेशर जो है वो काफ़ी ज़्यादा दिखने वाला है। तो यहाँ पर दिख सकता है ऐसा, ये पक्का नहीं है। देखिए यहाँ पर सेलिंग प्रेशर जो है वो सेलिंग प्रेशर के जोन में जो है वो आ जाएगा। ये स्टॉक जो है वो 64.20 के अगर नीचे जाता है तो सेलिंग प्रेशर की जोन में जो है वो आ जाएगा। तो अभी जब तक 64.20 के ऊपर है तब तक बाइंग, बाइंग और बाइंग, लेकिन अगर उसके नीचे तो सेल, यानी होल्ड करिएगा नहीं। और अगर रिजल्ट अगर थोड़ा सा भी गड़बड़ा जाए तो यहाँ पर जो जिनको प्रॉफिट है वो यहाँ पर एक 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 बार तो यहाँ पर प्रॉफिट जो है वो बुक कर सकते हैं अगर रिजल्ट ख़राब आते हैं। अगर रिजल्ट सॉलिड आ जाते हैं, जो कि रिपोर्ट जो बता रहे हैं मैनेजमेंट की तरफ से साठ परसेंट जो ग्रोथ दिखी है, अगर रिपोर्ट अच्छी आ जाती है तो यहाँ पर जो है वो यहाँ पर होल्ड करके चलना सबसे बढ़िया बात होगी। और रिजल्ट आते हैं और जो चले ना ये स्टॉक और रिजल्ट के बाद, क्योंकि आप जानते हैं रिजल्ट के बाद एकदम रिएक्शन देगा, तो जैसे ही रिजल्ट आते हैं अगर आप उस चीज़ के लिए बैठे हैं कि रिजल्ट जैसे ही अच्छे आएंगे और आप ख़रीदारी कर लीजिए कर लेंगे और आप होल्ड करके चलेंगे तो आप बिल्कुल ठीक हैं। अगर रिजल्ट जैसे ही आता है और अच्छा आता है और तुरंत आप खरीद लेते हैं तेज़ी होने से पहले ही, तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि इसमें कमाल की तेज़ी होने वाली है। तो यार देखते हैं दोस्तों, दो दिन की बात है, दूसरे दिन यानी थर्सडे के दिन जो है वो रिजल्ट आने वाले हैं और काफ़ी लंबी वीडियो हो चुकी है, लेकिन यहाँ पर समझना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। तो हमने हर चीज़ समझ ली है और थर्सडे के दिन जो है वो रिपोर्ट आने वाली है और वही डिसीजन लेगी हमारे इस स्टॉक के लिए। तो यानी हम डिसाइड करेंगे, ठीक है ना। तो अगर आपको कुछ गड़बड़ी लगती है ऐसे वीडियो में कि कुछ गलत बोल दिया है तो आप उसको सही करिए, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के भेजिएगा। अगर कुछ छूट गया तो उसके बारे में भी लिख के भेजिएगा, अगर आपको कुछ पूछना है तो उसके बारे में भी लिख के भेजिएगा। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और ये लंबी हो चुकी है तो आपको करारा थोड़ा लग रहा हो तो आप स्किप करके देख चुके होंगे मेरे ख्याल से, तो अच्छा ही रहेगा। तो यहाँ पर जो जो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, प्लस आप बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। और आप दीजिए मुझे इजाज़त। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।